नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे आंगनबाड़ी भर्ती नोटिफिकेशन 2020 को लेकर। यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट योग्यता या मतलब क्या क्या आपकी योग्यता आवश्यक है इसके लिए, और इसकी पूरी आंगनबाड़ी भर्ती नोटिफिकेशन 2020 की जो संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको दी जाएगी। और एज लिमिट, पोस्ट, कितनी पोस्ट पे आपकी वैकेंसी आई हुई है, इसके बाद में जो डॉक्यूमेंट क्या क्या होने चाहिए आपके पास, एजुकेशनल जो क्वालिफिकेशन है वो वो क्या क्या होना चाहिए, तो इसकी संपूर्ण बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो आप अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना है, शेयर करना है। तो वीडियो शुरू करते Rajasthan Anganwadi Recruitment 2020, Rajasthan Anganwadi भर्ती 2020 का जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया है। Rajasthan Anganwadi Recruitment 2020 में सभी जिलों के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसके लिए सभी जिलों के अलग अलग नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं। वर्तमान में कुछ जिलों में Rajasthan Anganwadi भर्ती 2020 का जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया है, जबकि कुछ अन्य जिलों के नोटिफिकेशन बहुत ही जल्द ही इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जारी कर दिए जाएंगे। महिला बाल विकास विभाग की जो ऑफिशियल वेबसाइट पर आप Rajasthan Anganwadi भर्ती 2020 के प्रत्येक जिले के update of women and child development society Rajasthan पर देख सकते हैं। जिले के अधीनस्थ परियोजना में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, सहायिका, सहयोगिनी, शिशु पालन, गृह कार्यकर्ताओं के मानदेय सेवा के रिक्त पदों हेतु आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। अब बात करते हैं हम इसकी जो पोस्ट है उसकी डिटेल से बात करते हैं, कौन कौन से पोस्ट पे यहाँ पे रिक्वायरमेंट, यहाँ पे क्या भर्ती आई हुई है। तो जो पहला पोस्ट है वर्कर, मिनी वर्कर दूसरा, इसके बाद तीसरा है असिस्टेंट, नंबर फोर सहयोगिनी। ठीक है, ये चार पदों पे यहाँ पे वैकेंसी आई है। उसके बाद में क्या क्या आपके पास डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, तो शैक्षणिक योग्यता, संबंधित अंक तालिका प्रमाण पत्र, सेकेंडरी की अंक तालिका प्रमाण पत्र होना आवश्यक है, मूल निवास प्रमाण पत्र, मतदाता पहचान पत्र, राशन कार्ड, आधार कार्ड, सभी दस्तावेज दस्तावेजों में से एक कोई भी एक आवश्यक है। कार्य अनुभव प्रमाण पत्र, सहायिका, आशा सहयोगिनी, साथिन के रूप में एक वर्ष का कार्य अनुभव, ज्योति योजना लाभार्थी होने का प्रमाण पत्र, ठीक है, विधवा परि परित्यक्ता तलाकशुदा प्रमाण पत्र अगर हो तो, ठीक है, आर एस सी I T का प्रशिक्षण प्रमाण पत्र, अनुसूचित जाति, पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक प्रमाण पत्र, बी पी एल कार्ड, केंद्र सरकार की सूची में सम्मिलित एवं आवश्यक दस्तावेजों की शिवम प्रमाणित छायाप्रति। आपके पास ये डॉक्यूमेंट जो यहाँ पे बताए गए हैं वो डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। उसके बाद में हम बात करते हैं एज लिमिट की, तो साथिन के पद हेतु आवेदनकर्ता की जो आयु है वो 21 से 35 वर्ष के बीच होनी चाहिए, लेकिन अनुसूचित जाति, जनजाति अभ्यर्थियों के लिए अधिकतम आयु 40 वर्ष और विधवा, तलाकशुदा एवं परित्यक्ता के लिए अधिकतम आयु 45 वर्ष तक होगी। आयु की गणना जिस दिन विज्ञप्ति जारी हुई है उस दिन को आधार मानकर की जाएगी। अधिक जानकारी के लिए विज्ञप्ति देखें।
इसके बाद में यहाँ पे बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। ग्रामीण शहरी क्षेत्र में महिला जिस आंगनबाड़ी केंद्र के लिए चयन हो रहा है, हो रही हैं, उस राजस्व ग्राम वार्ड की स्थानीय निवास निवासी होनी चाहिए, क्योंकि आंगनबाड़ी में अपने ग्राम में ही काम करना होता है। साथिन हेतु न्यूनतम योग्यता दसवीं पास और विवाहित होना अनिवार्य है। साथिन एक इन छोटे बच्चों को कुछ पढ़ा सके उसके लिए दसवीं पास आवश्यक है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। धन्यवाद।